हाय फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? सब कुछ बढ़िया है। <clears throat> बहुत सारे लोग बोलते रहते हैं कि यार बताओ ज़रा Pathaan के बारे में क्या हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। <clears throat> हम क्या बताएं यार, प्रधानमंत्री साहब खुद बता रहे हैं, वो अपने कैबिनेट को बोल रहे हैं कि जी <clears throat> हम इतना अच्छा काम करते हैं, हमने बहुत मुश्किल से अपना नाम बनाया है, आगे इलेक्शन भी आने वाला है, चार सौ दिन बचे हैं सिर्फ, तो ये अननेसेसरी कमेंट बाजी फिल्मों पे मत करो। जो हमारा अच्छा काम है, जो हमने किया है, वो जो है वो सब डी हो जाता है इसके चक्कर में, और ऐसा लगने लग जाता है कि पार्टी जो है वो छोटी छोटी पेटी चीज़ों के अंदर ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाती है, डेवलपमेंट के काम ये सब कामों में कम इंटरेस्ट दिखा रही है। तो ये काफ़ी सारे न्यूज़ चैनल्स के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वेबसाइट्स ने आज ये कवर किया है कि यूजुअली जब इस तरीके के कमेंट्स किसी पार्टी वर्कर से या फिर कैबिनेट से आते हैं, तो क्योंकि आजकल की जो मीडिया है वो टी आर पी ड्रिवन है, वो इनको इतना ज़्यादा कवर करती है कि बीजेपी ने या भाजपा ने जितना अच्छा काम किसी स्टेट में किया होगा या फिर कोई डेवलपमेंट वर्क किया होगा उसको तो कवर किया नहीं, बट ये किसी ने क्या कमेंट कर दिया भगवा रंग पे या ये वो फिल्मों के बारे में, चाहे वो Pathaan हो चाहे कोई और भी हो, तो वो नहीं करना चाहिए। अगर ये बात सच है और मोदी साहब ने ये बोला है तो I am sure जो मिनिस्टर्स हैं वो इस बात को ध्यान रखेंगे और कोशिश ये करेंगे कि कोई भी ऐसी अननेसेसरी चीज़ ना हो जिसको जिसे कहते हैं ना कि मीडिया में उछाला जाए और अननेसेसरी उसका बतंगड़ बने। तो वेलकमिंग वेलकमिंग मूव है। और अगर आप इसके नीचे कमेंट्स पढ़ेंगे हर एक न्यूज़ आइटम के नीचे जाके, तो हर एक कुछ लोगों ने बहुत पॉजिटिव तरीके से दिखाया है कि शायद अब जो अननेसेसरी ट्रोलिंग है, अननेसेसरी बुलिंग है ऑफ मूवीज़, अब वो नहीं होगी शायद, अगर इतना बड़ा आदमी अगर कुछ बोल रहा है। और कुछ लोग जो होते हैं वो फिर अभी भी बेवकूफ़ी होते हैं, क्योंकि मैं बड़ा न्यूट्रल तरीके का इन्फॉर्मेशन देने में बिलीव करता हूँ कि एक जने का मैंने कमेंट देखा कि झुकती है झुक दुनिया, झुकाने वाला चाहिए, तो ऐसा नहीं किसी ने किसी को कोई झुकाया है, और ये गलत परसेप्शन आप मत करिए। किसी को हीरो नहीं बनना है इसके अंदर, कोई भी मैटर हीरोइज्म का नहीं है। मैटर ये है कि बिजनेस लॉस होता है, टेक्नीशियंस का नुकसान होता है, अच्छी मूवीज़ जो होती हैं वो गलत तरीके से चलने लग जाती हैं, ये सब चीज़ें इश्यूज़ होते हैं जिसको सॉल्व करना ज़रूरी था। अगर किसी बड़े आदमी ने इसको आ, कहा है कि इसके ऊपर ध्यान दो, तो I am sure अगर सौ बातें होती हैं तो दस तो अभी भी होंगी, लेकिन कंट्रोल में होंगी। बाकी अगर देखा जाए तो Pathaan को घेरने की बहुत ज़्यादा कोशिश करी गई है। जो मूवीज़ रगड़ रगड़ के दुनिया ने देख ली हैं, Akhanda जैसी, आ, वो तो लीक हुए हुए भी ज़माने हो गए हैं दुनिया में, उसको थिएटर में रिलीज़ कर देना आ, या फिर the Kashmir files को रिलीज़ कर देना, ये ज़बरदस्ती के मौके पे चौके हैं कि देखो हम डेंट मारने की कोशिश करेंगे। हालांकि उनको स्क्रीन फिर भी नहीं मिले, वो एक हफ़्ता पहले का उनको टाइम मिल रहा है, वो कोई अठारह को लॉन्च कर रहा है, कोई बीस को लॉन्च कर रहा है, उन्नीस को लॉन्च कर रहा है, और रेवेन्यू भी इससे कुछ खास आने नहीं वाला, क्योंकि बीस तारीख को Cinema lovers day है, जिस दिन आपको सौ डेढ़ सौ रुपये में नाइन्टी नाइन या वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में कई जगहों पे मूवी देखने को मिल जाएगी। तो अब देखी हुई मूवी जो आप ओ टी टी के ऊपर घस चुके हो, टेलीग्राम पे घस चुके हो, उसको बड़े स्क्रीन पे क्यों जाओगे? You will rather save that hundred two hundred rupees and buy a two hundred rupees ticket and see the new releases. मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप पठान ही देखो, जो भी देखना चाहोगे आप वो देख सकते हो। वॉल्टर वेरैया देखनी है किसी को, वो देखोगे। आ, तो ये सब नए अपडेट्स चल रहे हैं। बाकी अगर आप ये देखो कि <clears throat> Pathan की दुनिया में क्या हो रहा है, तो पठान की दुनिया में एक आज बड़ा अच्छा इंटरव्यू आया है जिसके अंदर शाहरुख खान ने बोला कि जी मुझे तो एक्शन हीरो बनना था, मेरे को लवर बॉय बना दिया, तो बड़े टाइम बाद मेरी मन की इच्छा पूरी हो रही है। And he also clarified that there is no bad blood between him and John Abraham, it is all fake news. और फेक न्यूज़ के तो बादशाह हैं के आर के, वो कुछ ना कुछ ज़बरदस्ती की कंट्रोवर्सी क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। वो कहते हैं बहुत ही प्यार है एक दूसरे का, बहुत ज़्यादा हम सम्मान करते हैं। इतनी प्यारी प्यारी बातें बोली हैं कि यहाँ तक बोला कि जी मैं चाहता हूँ कि पठान सक्सेसफुल हो और जो कैरेक्टर सबसे ज़्यादा पसंद आए लोगों को वो जॉन अब्राहम का हो। ये बड़े दिल वाले और बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट लोग इस तरीके की स्टेटमेंट्स देते हैं जो अपने बारे में और दूसरे के बारे में एश्योर्ड होते हैं अपनी कैपेबिलिटी और दूसरे की कैपेबिलिटी में। तो ठीक है, बाकी जो थोड़ा बहुत राजा मौली साहब को भी लेके कुछ ना कुछ पिंग पोंग चल रहा है, वो देखो फैंस जो होते हैं ना, जब उनके सेंटिमेंट्स हर्ट होते हैं तो फिर वो भी कुछ ना कुछ ढूंढ के ले आते हैं। आज फ्रेश दिन है, मिट्टी पाओ, आगे बढ़ो, देखोगे और कौन कौन सी मूवीज़ आ रही हैं, कंटेंट आ रहा है, चाहे वो साउथ की हो, चाहे ईस्ट की हो, चाहे वो हिंदी सिनेमा हो, जो भी अच्छी लगे उसको न्यूट्रल तरीके से देखो। जो नेगेटिविटी फैलाने वाले चैनल हैं, जो सेंसेशनलाइज करते हैं, थंबनेल में भी बॉलीवुड तो गयो, ये गयो, वो गयो, ये तो फ्लॉप हो जाएगा और ये हो जाएगा, Akhanda इसके ऊपर भारी पड़ेगा, उसके ऊपर भारी पड़ेगा, ये सब वो होता है ना, डिट्रैक्शन क्रिएट करने की कोशिश होती है मेरे समझ के हिसाब से, और उससे होगा कुछ नहीं। ये जो मूवी है फर्स्ट वीकेंड के अंदर दो सौ करोड़ रुपए हंड्रेड परसेंट करेगी करेगी, देख लेना आप, क्योंकि जिस तरीके का इसका क्रेज़ है वो इंडिकेशन तो समझ में आ ही जाता है। तो बेटर कि दिखावों पे मत जाओ, क्योंकि ना क्या होता है कि जैसे ब्रह्मास्त्र के टाइम पे भी ये हुआ था, आ, कुछ I think runway thirty four के टाइम पे भी हुआ था। अगर लोग बोलते हैं ना यार नहीं ऐसे नहीं करने का, ऐसे नहीं करने का, ऐसे नहीं देखना, ये नहीं नहीं देखना, तो बड़ा फैशन स्टेटमेंट हो जाता है कि यार आ, मैंने अगर देख ली तो मेरे सर्कल में तो ऐसा हो जाएगा कि यार इसने कैसे देख ली, और आ, ये तो कोई आ, वो है आउटसाइड the community चला गया है, आ, ये तो फैशन के खिलाफ है। ऐसा मत सोचो, अपना दिमाग लगाओ। Movies are only for entertainment. अगर आपको अच्छी लग रही है तो देखो। आ, कल मैंने परसों मैंने एक्सप्रेस किया था, हफ्ता नहीं फ्राइडे को एक्सप्रेस किया था कि वीर सिम्हा रेड्डी जैसी क्रिंज मूवी जीवन में नहीं बन सकती। लेकिन कुछ लोगों के कमेंट आए कि यार आप ऐसे क्यों बोल रहे हो, हमें तो बड़ा मज़ा आया। तो मैंने उनको ये नहीं बोला कि भाई तू मेरे को नहीं अच्छी लगी तो तेरे को भी ना अच्छी लगे। मेरा बड़ा सिंपल है कि <clears throat> आपको अगर पसंद आई, आपने पैसे खर्चे, आप एंटरटेन होके आए, स्माइल लेके आए, मूवी का पर्पज़ ही वो है। तो जो आपको अगर उसमें खुशी मिलती है, बंदा उड़ता हुआ विदाउट ग्रेविटी, ठीक है, वो भी ठीक है यार, हमें एंटरटेन होना है। बट इसको एंटरटेनमेंट लेते हुए बाकी जो एक्चुअल सिनेमा है उसको डिग्रेड नहीं करना चाहिए। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होता है। कई बार हम भावनाओं में इतना बह जाते हैं कि हम बोलते हैं कि यार मेरा ही अच्छा, बाकी सब फुद्दू, वो नहीं चलता है, ठीक है। और जो बदतमीज़ करने वाले बंदे होते हैं उनको तो मैं बिल्कुल ही ब्लॉक कर देता हूँ, आपको पता ही है। अभी पीछे आर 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 का लेके भी स्टेटमेंट आया था कि ये तेलुगु मूवी है, और मेरा ओपिनियन ये था कि हम तेलुगु घर में हो, इंडिया के लैंड पे हो तो हम ये एक्सप्लेन कर सकते हैं। फॉरेन लैंड में तो it is important to say that we are this is an Indian movie. जैसे हिंदी सिनेमा भी रिप्रेजेंट करता है अपने आप को। मेरा ये वीडियो अभी भी लाइव है, मैं अपने ओपिनियन पे uh, बिल्कुल ही uh, जैसे कहता है ना टिका हुआ हूँ। बट इसका मतलब ये नहीं है कि I started disrespecting Rajamouli and his effort and his contribution to Indian cinema and the way he has made us proud and the way he has got recognition as an Indian as an Indian film maker. इसका मतलब ये नहीं होता है। इसका मतलब ये होता है कि एक बात पे हमारा डिस्कनेक्ट है। जैसे घर में भी अगर आपके पापा से किसी लड़ाई हो जाती है तो आप क्या बोलते हो कि यार इस बात पे मेरी डिस्कनेक्ट है आपके साथ, इसका मतलब ये तो नहीं कि पापा दुश्मन हो गए आपके। तो वो चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं। और जो तमाशबीन होते हैं, जो तमाशा क्रिएट करने की कोशिश करते हैं कि मैं ही अच्छा और बाकी सब बुरे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बड़ा वोकल हूँ इस बारे में कि मुझे अग्निहोत्री साहब बिल्कुल ऐसे लगते हैं कि अपॉर्चुनिटिस्ट हैं, वो अपॉर्चुनिटी के ऊपर चौके पे चौके मारते रहते हैं, वो अपने आप को भगवान प्रोजेक्ट करते हैं। ऐसे ही मुकेश खन्ना साहब हैं, वो भी अपने आप को भगवान प्रोजेक्ट करते हैं कि जैसे उन्हीं को पता है दुनिया, तो बाकी सब फुद्दू बैठे हैं, ऐसे ही बस उग गए हो। तो ऐसे नहीं करना चाहिए, आप अपना व्यू पॉइंट रखो, बाकी लोगों को बोलने दो। और लोगों को भी ये समझ में आनी चाहिए कि सोशल मीडिया पे जाके वॉमिट नहीं करनी चाहिए, it's not a toilet. Social media का बहुत अच्छा उपयोग हो सकता है, इसको डिबेट के लिए यूज़ करो। तो जो लोग स्कूल नहीं गए हैं, जिन्होंने डिबेट्स में, inter school, inter colleges in competition में पार्ट नहीं लिया है, तो अपनी फ्रस्ट्रेशन वो यहाँ निकालते हैं। उनको डिबेट करनी आती नहीं है तो माँ बहन की कर देते हैं, गालियाँ निकालने लग जाते हैं, वो अच्छी बात नहीं है। But coming back to Pathaan, the buzz is very very high. इसके साथ तू झूठी मैं मक्कार का ट्रेलर भी आने वाला है, which is very good. और अच्छी बात है कि हमें और भी अच्छी कोई ना कोई मूवी देखने को मिलेगी, वैरायटी ऑफ मूवीज़ मिलेगी। कुछ अलग लग रही है वो मूवी भी कि उसके अंदर रोमांस के साथ कुछ सस्पेंसफुल चीज़ें भी लग रही हैं मुझे, इतनी स्ट्रेट फॉरवर्ड मूवी नहीं है वो। और Pathaan जो है वो इंटरेस्टिंग लग रही है। बाकी देखते हैं कि लोगों को फर्स्ट डे फर्स्ट शो कैसा पसंद आता है और उसके हिसाब से फिर ये कितनी बड़ी हो हिट होगी वो डिसाइड करेगा। दो सौ करोड़ तो कहीं नहीं है, वो तो हो ही जाएगा इसका लाइफ टाइम, बट उससे बड़ी हिट होना ज़रूरी है। तो वो होएगी कि नहीं होएगी वो आप लोगों पर डिपेंड करता है कि आपको कितनी पसंद आती है जेन्युइनली वाले। वैसे बहुत सारे ऐसे बरोड़ा टाइप लोग भी देखेंगे जो खरोड़े खा के ये बोलेंगे कि भाई आ, हर फ्रेम में स्लो मोशन में दिखाओ हॉल वाले भैया, ताकि हम नुक्स निकाल सकें, इसमें ये गलत था उसमें वो गलत था। अब चॉइस is yours कि आपको किस अपना दिमाग लगाना है कि किसी के दिमाग से चलना है। बेटर ऑफ है कि अपना दिमाग लगा लो यार। <laughs> ठीक है, बाय बाय।